यह कटोफ है न आउटोफ सो रहेगी सबसे पेले हमें न हमारे अधार पर कटोफ इसका आसपास रहने वाली यह वैके अब भई हर एक यूटूबर वीडियो बनाएगा तो मैं भी बनाऊंगा कि लिस्ट कितनी जाएगी अब किसकी कितनी जाएगी हेलो सभी को नमस्ते गुड़ीवडिंग ट्यौल अफिव इमीद करता हूं सांधार होगे लेको क्या आता है कि कटोफ हमेशा हम वही सुनना पसंद करते हैं जो हमारे स्राउंडिंग के आसपास नंबर बनते हूं हुआ है ग्रूप डी को लेकर खे और जो ग्रूप डी का जो कटोफ का यह number of question है आपके category wise यह कटोफ है ना out of so रहेगी सबसे पहले हमें ना हमारे फोजी भाईयों से सुरुवात करते हैं क्योंगी फोजी भाईयों की दिल में एक अलग respect है तो एक सर्विसमेन की कटोफ है ना इस बार 60 से 61 हो सकता है यह कटोफ है हमारे फोजी भाईय उनकी कटोफ है ना लगबग क्या होती है सेम होती है तो मेटा BCB की कटोफ है ना इकेतर से बेतर के बीच में रहने के पूरे पूरे चांस रहेंगे और EWS आप हर्याना की कोई भी बरती उठा कर देख लो इनकी कटोफ है ना लगबग है ना एक number का फांसला होता है और यह आप मान करते लो BCB और EWS की final cut-off होती है ना वो हमेशा जर्नल से एक नमबर कम रहती है हो सकते है दो नमबर भी कम रहता है BCA की cut-off है ना उन्हें 30 से 70 ये मैं नहीं कहे रहा ये प्यारे बच्चो 25 परसेंट जो बच्चो ने एनलेटिक है उस पर है अब कुछ बच्चे ने कल इसलिए नहीं बनाई AC Candidate जिसके 65 के आसपास नमबर है ना वो शोर हो सकते हैं ये 100 में से रहेंगे पिचाण में में से नहीं रहेंगे एक सरी जो आपका स्पोर्ट्स परसन है ना उसको 53 चमन नमबर है तो वो लड़ू बाढ़ सकता है और प्यारे बच्चो ये आपका physically handicapped है ना उसका 58 के आसपास है ना 57 में भी उसका नमबर है पढ़ सकते हैं आपकी क्या रहा है आप भी प्यारे बच्चो कोमेंट है जरूर करना थेंक्यू लब यू टेक केर बाबाद राम राम जी बहुत बहुत सबका स्वागत है या कटोफ जो मैंना बताई थी एडजेक्ट है वई दो नमबर जर्नल की तो नो मैं लिए चुँ एतर तकम तो चांस है गो निए फेर भी एक बात लिख दी कि दो पलस है दो माइनिस इस्ते कर लिए पलस भी जास का माइनिस आउगी तो एक भी जगी आउट उप सो मत है यानि जो पांच नमबर जो है सोशियो एकनोमिक है वह जोडने के बाद ही आमने का टो बता रही है जो एतर जर्नल की एसी की 66, BCA 70, BCB 72, EWS की 22, physically handicap 62, अचा खेलाना की 52, 55 की जगा 92 में भी हो जगा एक्सरेश्मान की चुमन में हो जगा ठीक है फिर भी अगर जोर मैर के एक बात अगर मैं आपने बताओं जोर मैर के अगर सारे की सारी बरती पूरी हो जाती है 32,000 जो बरती है पहले सारे की सारे हो जाती है फिर जर्नल में जर्नल की लिस्ट जो फिर बड़े अराम से 70 के उपर आ जाओगी SC वाली लिस्ट जोहा 63 अला का हो जाओगा BCA वाली जोहा बड़े अराम से 68, 68 का हो जाओगा BCB की जराम से 70 हो जाओगा EWS का राम से 68 या फिर 69 के अंदर हो जाओगा EWS का फिजीकली एंडिकाप का ठाओण के अंदर हो जाओगा SPORTS 45 पलस साड़ा का जमा राम से हो जाओगा और EX-SERVICEMAN का 60 पलस में बड़े राम से हो जाओगा या कट ओफ किसके बताया दी मैंने या कट ओफ उनकी बताया दी यानि जब यो सोदा जो है कि आउट ओफ अंडर में की उस टेम पर है कि जद वो बरती सारी पूरी हो जेंगी पूरी उनके बाद पुलिस सारी बरती पूरी हो जो 44, 43, 44, 44 नंबर का सब का फरक पड़ेगा बाई यार जितने आपके अधार पर का टोफ इसका असपास रहने वाली है ये बैके मेरा ये कैलकुलेशन निकाला है देख लीजिए बई देखो यहां पर एक बार मोटा मोटा कि बई यहां मैं बात करूँ सो में से नंबर नंबर की बात कर रहे है ठीक है आपके पांच ए जोड़ने के बाद एक्ष्टा जोड़ दोगे अब सो में से आपकी कितने मान लीजिए पेपर में आपकी है देखो बई मेरे इसाफ से जन्रल की जादा नहीं जाएगी आपने 69 से 72 इसके बीच में 69 रह जाए 70 हो जाए 71 72 यहां तक 72 पलस वाला अराम से टैंसन फ्री रहना तो इसमें से दो नमबर और गटा दो आप है 67 और आप लगा लिजिए 70 इसके बीच में भी किसी के नमबर है तो भी वेटिंग में चांस याद रखना अगर दूसरी वेटिंग आगी आपके किसमत काम करती है तो दो नमबर औरे 65 पलस है 65 औरे आपके 68 यह सेकेंड वेटिं यह सेवंटीटीटू यह से आप यह देख लिजी डिवलोस की 67 से 71 बीसी बीसी ए और एसी के टेगरी ठीक है यह सम अड़तालीस पलस मेंने कम से कम पांच है फोजियों से जो एक सर्विस मैंने ना उनसे बात करी इसी विज़े से डी क्या पहले हुआ है अगर आगे भी बर फिर यह लिश्ट रहेगी अगर पहले सी का लेंगे और सी की रिजल्ट निकालेगे डी का बाद में निकालेंगे पांच पांच नम्मर और गट आदेना सिधा-सिधा ठीक है कि सर्विसमें की बावन बेमान के चल रहा हूँ BCA की 68 पलस माइनस टू लिखा बेटा 66 भी जा सकती है और 70 भी जा सकती है BCB का लिखा मैंने 70 पलस माइनस दो 68 पे भी जा सकती है बेटा 70 पे भी जा सकती है physical handicap की 50 ही रहेगी फाल्तू लिख दीनोंने 52 physical की क्योंकि physical वाला अपकी बार थोड़ा सा लोचा भी हुआ है बाकी कोई फरक नहीं पड़ेगा तो जर्नल की मान के चलना के सर कहां घूमेगी 75 से पचेतर के बीच में घूमेगी लेकिन ये भी कमिशनरी वाला बेटा चार कमिशनरी है पांच पुलिस रेंज है ये भी इसलिए बताई ताकि मैं गाली ना खाऊँ मुझे पता है और इसको नीचे तो आने की सोचना भी मत कि नीचे आजाएगी अग गरूप सी की भरती कम्प्लीट नहीं तो ऊपर आजाएगी ठीक है एड़ूवस में दोस्तों आप मान सकते हैं एकहतर के आसपास ठीक है यदि मैं ऐसे की बात करूँ यदि मैं ऐसे की बात करूँ तो आपकी लग बग 66 के आसपास ऐसे की कटोफ है वो रह सकती है संभावना है यदि मैं बीसी ए की बात करूँ तो दोस्तों ये एक दो नंबर ज्यादा रह सकती है या BCA को 68 कर लीजिए और इसको आप 70 के आसपास मान लेजी BCB को 70 के आसपास यदि मैं sports person की बात करूँ किसकी sports person की बात करूँ तो लगबग 56 के आसपास बच्चा है वो इस लिस्ट में आ सकता है अब नीचे कितना आँगा अब नीचे आँगा मैं लगबग हम बात करेंगे मैट लिस्ट जाने वाली है 73 से लेकर के 76 के बीश में और यह 73 से 76 की जब मैं बात करूँ तो यह जो है ये के हैं यह इसकी से आपते मैं बात करता हूँ तो इतने तो कम-ते कम होना चाहिए और यह मैं के जो करेंद है यह मनने इसमें प्लिस पांच आए नमबर जोड़ दिये हैं यह तना द्यान राख्यों ये जो मन के करया है मन टोटल नंबर बताया है सो मैंतने मने क्युस्टन नहीं बताये हैं कि द्यान राख्यों इस बात का यह जल्दी से बार से सट्शन को लाइक और करते विटा यह आपको प्लस फाइव वाड़े नमबर जो हैं वो जोड़ दिये हैं जोड़ दिये हैं तो इसका मतलब क्या हुआ कि बात करने वाले हैं क्या तो यह आप जब भी आप इस बारे में आम बात करेंगे तो यह हैं बताऊंगा इडिव उसकी बात करांगे वह गणे गणी बैतर हो जागा बैतर हो जागा और पर आप टेस्ट की जो आती है मतलब फाइनल जो लिस्ट आएगी तो वह कमाती है कई बार तो जलन से कहीं ज्यादा ओब इसी चला जाता है लेकिन यहां पर तो सीधा डिरेक्ट सब्सक्राइब करता हूं तो ऐसी हम बात करेंगे तो लगबग आप है मानिएगा शिक्स्टी एट टू लेकर के शिक्टी थोड़ा सा और कम कर लें शिक्स्टी सिक्से लेकर के और आप से उन्टी के बीच में एक्सरीश में थोड़े से कहीं ज्यादा है नियर बाउट 58 के बीच में आप यह सकते हो लेकिन यह मैं बहुत नीचे से ला गया आज कल के एक्सरीश में जो है कुछ ज्यादा ही मतलब इंट्रेजेंट हो रखें कभी आप यह मानिएगा अगभाई यह मने जानबुझ कहीं इतना कम डाल्या है ना एक्सरीश में जो भाई है मेरे वह 30 नंबर लो तो 38 के लिए भी नोंने जो है पंचकुला जाकरके और मामलान्यू कर दिया था आख बाई जो है कितना आख मारा यह 40% अड़ा अठाओ मारा और निचाना सी है ठीक है कम से कम क्वालिफाई करने के लिए लेकिन यह क्वालिफाई करने के जब बात आती है तो ठ कि इतने कम से कम इस कैटेग्री में सही होने चाहिए दो अप लोग ऊपर नीचे करके चलना है ना दो क्वेश्टन का रह जाता है उपर नीचे आप लगा के चलेगा जन्ल के लिए कम से कम आपके 70 से 75 के बीच लगाती चलो ठीक है कि 70 से 75 के बीच में एवन सही है क्योंकि मैंने काना कि दो आगे पीछे करके चलीगा तो आप यह मान के चलिए आपका डीवी के लिए नाम ठीक है है अब सबको तो पाच परसेंट मिलने नहीं है आदो को तो धाई नंबर ही मिलेगा तो वह दिक्कत आएगी आगे सामने तो यह आपका जनल कैटिगरी क सेफ स्कोर है आप लोग यह मान सकते हो कि आपका डीवी के लिए नाम आना ही आना है ठीक है बीस यह कैटेगरी की बात करेंगे 66-68 पुश्चन आपके अगर सही है तो आप लोग भी यहाँ पर निशिंत रहिए आपका भी यहाँ पर क्या हो जाएगा बच्चे डीवी के ल हो सकता है एक अद पुश्चन आपका ऊपर नीचे हो जाए ठीक है इडिवीस की बात करेंगे तो 70-73 देगो यह भी हो सकता है कि इडिवीस और जर्नल लगभग बराबर ही आपका चला जाएगा क्योंकि यह ट्रेंड हमने पीछे भी देखा है हरियाना के जो एक्जाम सोते है आप सभी जानते हो कि जन्रल से ज्यादा इडिवीस की चली जाती है तो लगभग इतना ही लगा की चलिए 70-73 ज्यादा डिफरेंस नहीं मिलेगा एक दो नंबर का आपको इडिवीस में डिफरेंस देखने को मिल सकता है तो यह मैंने आपको बताए कि कम से कम आपके इतन करके चले तो यह हमारा नुमान है आप सभी के लिए क्या इससे कुछ चेंज हो सकता है हो सकता इसमें थोड़ा आपको बदलाव देखने को मिले अगर आपका यहाँ पर नॉमलाइजेशन होगा तो नॉमलाइजेशन से थोड़ा सा एफेक्ट पड़ सकता है दूसरा यह कि है तो घुरुफ का रिजल्ट नहीं आएगा तो अगर पर आज आता है तो वह सकता आपको इह और भी कम देखने को मिल जाई इना यह एक फेक्टर है तो यह आप देख लीजेगा तो यह हमारे नुमान है जो लगाय गया है बाकिया आप लोग कमेंट करके बताना किया आप